हेलो स्टूडेंट, तो स्वागत है आपका Struggle Study Academy में। तो आज के इस वीडियो Lecture में हम लोग देखेंगे प्रश्नावली तीन दशमलव पाँच का प्रश्न संख्या चार का चौथा और पांचवा। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि एक राजमार्ग पर दो स्थान ए और बी सौ किलोमीटर की दूरी पर है। एक कार ए से तथा दूसरी कार बी से एक ही समय चलना प्रारंभ करती है। यदि ये कारें भिन्न भिन्न चालों से एक ही दिशा में चलती तो चलती है तो वे पाँच घंटे पश्चात मिलती है। दोनों कारों की चाल ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, थोड़ा सा मिस्टेक है, एनसीईआरटी बुक्स में कुछ कोई कोई बुक्स में मिस्टेक भी कर दिया है। तो यहाँ पे एक कथन और लिखना पड़ेगा। यहाँ पे लिखना पड़ेगा ये कि यदि वे विपरीत दिशा में चलती है तो एक घंटे पश्चात मिलती है। तब जाकर अब यहाँ से लिखना है कि दोनों कारों की चाल ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले अगर देखा जाए यहाँ पर, तो सबसे पहले तो हम लोग मान लेते हैं कि माना पहली कार की चाल जो है यक्स किलोमीटर है। अब तो हमें ये नहीं ना पता है कि कितना किलोमीटर प्रति घंटा है, तो पहले हम लोग मान लेंगे कि पहली कार की चाल एक्स किलोमीटर घंटा, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरे चाल, दूसरे कार का जो चाल है वाई किलोमीटर प्रति घंटा है। तो ये कुछ इस प्रकार है हमारा। तो हमने यहाँ पे मान लिया दोस्तों कि माना पहली कार की चाल है जो यक्स किलोमीटर प्रति आवर्स है और दूसरे कार की चाल वाई किलोमीटर प्रति आवर्स है। अब ध्यान से थोड़ा सा इसको पहले समझ लेते हैं इस कथन को, उसके बाद हम लोग आगे करना स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बोल रहा है एक राजमार्ग यानी हाईवे पर दो स्थान ए और बी सौ किलोमीटर की दूरी पे है, यानी कि दो स्थान है हमारा, एक स्थान तो ए है और दूसरा स्थान बी है, और ये दोनों के बीच का दूरी क्या है, डिस्टेंस, तो दूरी है सौ किलोमीटर, यहाँ पे सौ किलोमीटर है, राइट। अब यहाँ पे बोल रहा है कि एक कार ए से तथा दूसरी कार बी से एक ही समय चलना प्रारंभ करती है, है ना। एक कार जो है ए बिंदु से और दूसरी कार बी बिंदु से एक ही समय पर चलना स्टार्ट करता है। जैसे आठ बजे अगर ये खुलता है, चलता है, तो ये भी आठ बजे ही स्टार्ट होता है, राइट। अब आगे बोल रहा है कि यदि ये कारें भिन्न भिन्न चालों से एक ही दिशा में चलती है। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे दो कंडीशन होगा। मान लिया कि पहले कार का, मान लिया यहाँ पे जो कार थी हमारी, उस कार का चाल जो हमने बोला है यक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, और दूसरा जो कार है यहाँ पर, इस कार का हमने बोला कि वाई किलोमीटर प्रति घंटा है चाल।
तो बोल रहा है कि अब एक कॉन्सेप्ट आपको दिमाग में रखना होगा कि अगर दोनों कारें एक ही दिशा में होगा, क्या हमने बोला, मान लिया कि पहला कार की दिशा ये है और ये दूसरे कार की भी दिशा इसी डायरेक्शन में है, मतलब दोनों के दोनों अगर पूर्व में जा रहे हैं तो दोनों पूर्व में ही जाएंगे, है ना। तो उस कंडीशन में इन दोनों कारों की जो चाल होगी एक दूसरे से घट जाएगी, यानी यक्स माइनस वाई हो जाएगा। अगर मैं पूछूं कि परिणामी चाल क्या होगा दोनों का, तो पहले वाले एक चाल में से दूसरे वाले चाल को घटा देंगे। कब? जब दोनों का एक ही दिशा होगा तब, जब दोनों एक ही दिशा में चलेंगे। जैसे कि ये भी गाड़ी पूर्व में जा रही है तो ये भी पूर्व में जाना चाहिए, तब होगा। अब दूसरा, अगर दोनों अगर विपरीत हो जाते हैं, यानी मान के चलिए कि ये वाला इस डायरेक्शन में जा रहा है यक्स, ये पहला गाड़ी जिसका हमने माना चाल यक्स किलोमीटर प्रति आवर, वो चल रहा है इस डायरेक्शन में, और दूसरा जिसका चाल वाई किलोमीटर प्रति घंटा है उसका चाल ये है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे विपरीत हो रहा है ना, तो इस कंडीशन में दोनों की चालें जुड़ जाती है, यक्स प्लस वाई। मैं पूछूं इन दोनों का चाल, परिणामी चाल क्या होगा, तो दोनों को हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि दोनों का चाल क्या है, विपरीत दिशा में है, जिस कारण। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, तब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कि इसलिए प्रश्नानुसार, पहले तो हम लोग प्रश्न के अनुसार बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे प्रश्न से। एक चीज़ और आपको ध्यान में रखना होगा कि चाल बराबर होता है, चाल बराबर, चाल बराबर होता है दूरी बटा में समय, दूरी बटा समय। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, दूरी तो हमारा क्या होगा, सौ किलोमीटर ना, समय क्या होगा, तो समय यहाँ पे देखिए ध्यान से, यहाँ पे शर्त नंबर पहले से हमने लिख दिया, शर्त नंबर पहला, फर्स्ट, चूंकि चालें हमारी क्या है तो विपरीत दिशा में है, तो जब विपरीत दिशा में होगा तो चाल बराबर क्या हो जाएगा, तो चाल बराबर यहाँ पे लिख लेते हैं पहले कि चाल बराबर क्या होता है फॉर्मूला, चाल बराबर तो होता है दूरी और बटा में समय, है ना। बस बहुत ही आसान मैं इसका बताने जा रहा हूँ। अब देखिए चाल क्या हो जाएगा, तो शर्त नंबर पहले के अनुसार अगर पहला कथन देखा जाए तो यहाँ पे बोल रहा है यदि ये कारें भिन्न भिन्न चालों से एक ही दिशा में चलती है, जब एक ही दिशा में चलेगी तो फिर दोनों कारों की चाल जुड़ जाएगी, यानी कि परिणामी चाल का हम बात बताएं तो चाल हो जाएगा यक्स प्लस वाई।
और दूरी कितना दिया हुआ है, दूरी तो हमारा सौ किलोमीटर है ना। बोला ए और बी के बीच का जो दूरी है उन लोगों को चलना कितना है ए से बी तक, तो कितना दूरी हो जाएगा, सौ किलोमीटर। तो दूरी तो हमारा सौ किलोमीटर दिया हुआ है। समय कितना लग रहा है, तो बोल रहा है कि तो वे पाँच घंटे पश्चात मिलती है दोनों कारें, तो यहाँ पे समय क्या लग गया, पाँच। अगर इसे हम लोग सिंप्लीफाई कर ले तो पाँच दूना दस यानी बीस बार में कट जाएगा, यानी यक्स प्लस सॉरी दोनों का चाल घट जाएगी ना। यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान में रखना है आपको, दोनों की चालें क्या हो जाएगी, घट जाएगी, ये दिमाग में रखना है। हमने यहाँ पे बताया है जब दोनों कारों की चाल जो है एक ही डायरेक्शन में होगा तो चाल क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो यहाँ पे चाल जो है यक्स माइनस वाई रखना है दोस्तों, तो ये x minus y is equal to कितना हो जाएगा, बीस, समीकरण नंबर फर्स्ट, राइट। अब उसके बाद शर्त नंबर सेकंड के अनुसार चलते हैं। तो शर्त सेकंड, अब शर्त नंबर सेकंड क्या कह रहा है यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। ये बोल रहा है कि यदि यहाँ पे अगर आगे अगर हम लोग फोकस करें तो यहाँ पे बोल रहा है, कथन नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है, यदि वे विपरीत दिशा में चलती तो एक घंटे पश्चात मिलती है ना। उसका जब दिशा विपरीत होता है उन दोनों कारों का तो वे एक घंटा पश्चात मिलती। तो चाल बराबर क्या हो जाएगा, जब वो दिशा विपरीत होंगी तो चालें जुड़ जाएंगी ना, तो चाल तो हमारा यक्स प्लस वाई हो जाएगा और दूरी कितना हो जाएगा, तो दूरी तो सौ किलोमीटर ही जाना है ना, चाहे वो विपरीत में जाए चाहे एक ही दिशा में जाए। और समय कितना लग रहा है, एक घंटा। तो हमने क्या लिखा, चाल बराबर दूरी बटा में समय। अगर ये अगर आप यूज कर देते हैं ना तो मैं बता रहा हूँ कि बहुत ही आसान में क्वेश्चन बन जाएगा। बशर्ते यहाँ पे दिमाग में आपको रखना है कि जब एक ही दिशा में दोनों कार चलेगा तो चाल दोनों का परिणामी जो चाल होगा वो घटेगा, ठीक है ना, पहले में से दूसरे का चाल घटा देंगे। और यदि दोनों का विपरीत दिशा है तो दोनों का परिणामी चाल क्या होगा, तो जुड़ जाएगा, राइट। तो एक छिप जाता है हमारा, ये फाइनली कितना आ जाएगा, x plus y is equal to hundred. समीकरण नंबर इसको दो कर लेंगे हम लोग। अब देखिए यहाँ पर कि ये y जो है माइनस में है और यहाँ पे y प्लस में है, तो हम लोग लिख देंगे सिंपली कि समीकरण एक प्लस दो से, तो यहाँ पे लिखिएगा इसलिए विलोपन विधि से, विलोपन विधि करना आसान रहेगा आपके। अगर और भी कोई विधि कंप्लीट लगता है, अच्छा लगता है तो आप उससे भी हल कर सकते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है x minus y is equal to बीस और समीकरण नंबर दो दिया हुआ है x plus y बराबर कितना है? सौ। और देखा जाए तो ये देखिए, अब जब समीकरण एक प्लस दो किया है हमने तो सिंपली क्या होगा, इसका सिंबल नहीं बदलता है, ये माइनस है, ये प्लस कट गया, यक्स और यक्स कितना हो जाएगा? टू एक्स बराबर सौ और बीस कितना हो जाएगा? एक सौ बीस, और कट किया जाए तो ये साठ बार में चला जाएगा, यानी यक्स का जो मान है वो आ जाएगा साठ किलोमीटर प्रति आवर्स। अब यक्स का मान जो है समीकरण एक में रख दे तो हमारा y का भी मान मिल जाएगा, तो यहाँ पे लिख देंगे समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक से, समीकरण एक से, समीकरण एक क्या दिया हुआ है, यक्स माइनस वाई बराबर बीस, तो यक्स का मान क्या रखना है दोस्तों, साठ, साठ माइनस वाई बराबर कितना है, बीस। अब यहाँ पे देखा जाए तो बीस को यहाँ पे लाते हैं, वाई को यहाँ पर, तो साठ माइनस बीस बराबर कितना हो गया, वाई। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा वाई बराबर कितना हो जाएगा, साठ में से बीस घटेगा तो चालीस किलोमीटर प्रति आवर्स, है ना। यानी कहने का मतलब है कि पहली कार की जो चाल होगी उसको यक्स किलोमीटर प्रति घंटा माने थे, तो इसका मान कितना आ गया, साठ किलोमीटर प्रति घंटा, और वाई का कितना आ गया, चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो उम्मीद है ये आपको समझ में जरूर आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन कह रहे हैं हमारा पांचवा कि एक आयत का क्षेत्रफल नौ वर्ग इकाई कम हो जाती है यदि उसकी लंबाई पाँच इकाई कम कर दी जाती है और चौड़ाई तीन इकाई बढ़ा दी जाती है। यदि हम लंबाई को तीन इकाई और चौड़ाई को दो इकाई बढ़ा दें तो क्षेत्रफल सड़सठ वर्ग इकाई बढ़ जाता है। आयत की विमाएँ ज्ञात कीजिए। तो हमने मान लिया दोस्तों कि आयत की विमाएँ क्या होती है, तो आयत में दो बीमा होती है, एक तो लंबाई होता है, दूसरा चौड़ाई होता है। और आयत का अगर हम लोग बात कर ले तो आयत कुछ इस प्रकार का होता है हमारा, ये आप देख सकते हैं, ये हमारा एक आयत है, है ना, जिसमें ये वाला जो भाग होगा ये लंबाई कहलाता है। इसको मैं मान लूँ कि यल है तो ये भी क्या होगा, यल हो जाएगा, और ये क्या होगा, चौड़ाई अगर बी मान लूँ तो ये भी क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। यानी इसमें आमने सामने की जो भुजा होती है बराबर होती है, तो ये लंबाई लंबाई के बराबर होगा, है ना, और चौड़ाई चौड़ाई के बराबर होगा। लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या मान के चलेंगे कि माना हमने कि लंबाई यक्स है और चौड़ाई क्या है, वाई है। समझ पा रहे हैं? या आपका मर्जी करेगा तो यल भी मान सकते हैं और चौड़ाई बी भी मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यानी कुल मिलाकर ये समझना है हमें कि आयत में केवल दो ही बीमा होता है, एक तो लंबाई होता है, दूसरा चौड़ाई होता है, क्योंकि इसे केवल खाली हम दर्शा सकते हैं समतल पर, इसे हम लोग आसमान में नहीं रख सकते, अंतरिक्ष में नहीं रख सकते हैं, ठीक है। तो अब मेरा एक क्वेश्चन और है कि आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? तो आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। क्या होता है? लंबाई गुणे चौड़ाई, है ना। तो आइए सबसे पहले हम लोग मान लेते हैं यहाँ पे कि माना आयत की लंबाई यक्स तथा चौड़ाई क्या है, वाई है। तो इस चीज़ को लिख लेंगे हम लोग। तो यहाँ पे हमने लिख लिया दोस्तों कि माना आयत की लंबाई बराबर यक्स इकाई तथा चौड़ाई क्या है, वाई इकाई। तब क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? तो जब क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। तो यहाँ पे हमने लिख दिया। अब हम लोग चलते हैं प्रश्न के अनुसार कि प्रश्न क्या कह रहा है हमारा। तो यहाँ पे डालेंगे अब प्रश्न से, राइट। यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि एक आयत का क्षेत्रफल नौ वर्ग इकाई कम हो जाता है। अब बताइए यहाँ पे कि आयत का क्षेत्रफल क्या है, एक्स वाई, और ये बोल रहा है कि ये कम हो जाता है कितना, तो नौ वर्ग इकाई। तो क्षेत्रफल तो हमारा यक्स वाई है और इसमें से नौ वर्ग इकाई घट जाता है, यानी कम का मतलब घट जाता है। कब कब घट जाता है? यदि उसकी लंबाई पाँच इकाई कम कर दी जाए। किसकी? आयत की लंबाई पाँच इकाई कम कर दी जाए। तो पहले तो हमने बोला कि यक्स है, लेकिन पाँच इकाई कम कर दिया जा रहा है तो यक्स माइनस पाँच हो जाएगा, राइट। पाँच इकाई कम कर दी जाती है और चौड़ाई तीन इकाई बढ़ा दी जाती है। चौड़ाई कितना हमने बोला था, वाई, लेकिन इसमें क्या कर दे रहा है, तीन इकाई बढ़ा दे रहा है। तो चौड़ाई हमारा था वाई और इसमें तीन इकाई बढ़ा दे रहा है, तब जाकर इन दोनों का गुणनफल जो है इसके क्षेत्रफल में से नौ वर्ग इकाई कम हो जाता है। कहने का मतलब है कि उस आयत का क्षेत्रफल में से नौ वर्ग इकाई कम हो जाता है कब, जब इसके लंबाई में से पाँच इकाई और चौड़ाई में तीन इकाई बढ़ा दी जाती है। इसके लंबाई में से पाँच इकाई कम कर दी जाती है और चौड़ाई में तीन इकाई बढ़ा दी जाती है। तो अब बताइए कि लंबाई अब हमारे को क्या मिल गया, तो लंबाई मिला यक्स माइनस पाँच और चौड़ाई क्या मिल गया, वाई प्लस तीन। इन दोनों का गुणनफल यानी कि लंबाई गुणे चौड़ाई किसके बराबर होता है, क्षेत्रफल के बराबर। तो आप समझ में आ गया होगा आपको। तो ये हमारा शर्त नंबर पहला था। एकदम आसान विधि है दोस्तों, ठीक ना। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये हमारा है यक्स वाई, उसी तरह माइनस नौ बराबर यक्स का वाई में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, यक्स वाई, यक्स का थ्री में करेंगे तो प्लस का थ्री यक्स, और माइनस पाँच का वाई में करेंगे तो माइनस का फाइव वाई, और माइनस पाँच का तीन में करेंगे तो पाँच दिया पंद्रह, है ना। और देखा जाए तो ये प्लस का और ये भी प्लस का कट जाएगा हमारा, ये माइनस का पंद्रह इधर आएगा तो प्लस का, यानी पंद्रह और ये माइनस का नौ है ही, और इधर बच गया हमारा थ्री एक्स और माइनस फाइव वाई।
Is equal to पंद्रह में से नौ जब घटेगा तो कितना बचेगा, छः बचेगा ना। तो ये हमने लिख लिया बराबर छः और ये वाला पोर्शन आगे कर दिया, यानी थ्री एक्स माइनस का फाइव वाई। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट। पुनः अगेन हम लोग देखते हैं आगे क्वेश्चन इसमें कह रहा है दोस्तों कि यदि हम लंबाई को तीन इकाई और चौड़ाई को तीन इकाई बढ़ा दें, यानी लंबाई और चौड़ाई दोनों को तीन इकाई और दो इकाई बढ़ा दिया जाए तो क्षेत्रफल जो है सड़सठ वर्ग इकाई बढ़ जाता है। तो शर्त नंबर दूसरा क्या कह रहा है अब हमारा, तो यहाँ पे लिखेंगे शर्त नंबर सेकंड, है ना। और यहाँ पे कह रहा है कि अगर लंबाई को तीन इकाई बढ़ा दिया जाए और चौड़ाई को दो इकाई बढ़ा दिया जाए तो क्षेत्रफल जो है सड़सठ वर्ग इकाई बढ़ जाता है। तो क्षेत्रफल क्या था हमारे पास, यक्स गुणे वाई, यानी लंबाई और चौड़ाई का गुणनफल आयत का क्षेत्रफल होता है। ये बोला है सड़सठ वर्ग इकाई बढ़ जाता है, कब, जब लंबाई में तीन इकाई बढ़ा दी जाए। यहाँ पे देखिए आप कि यदि हम लंबाई को तीन इकाई और चौड़ाई को दो इकाई, यानी लंबाई को तीन इकाई और चौड़ाई को दो इकाई बढ़ा दे तो, तो यहाँ पे अब क्या हो जाएगा, इन दोनों का गुणनफल किसके बराबर होगा, इसी के बराबर होगा, है ना। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये हमारा यक्स वाई हो गया प्लस सड़सठ बराबर यक्स का वाई में गुणा करेंगे तो एक्स वाई, और फिर यक्स का टू में करेंगे तो प्लस टू एक्स, और फिर थ्री का वाई में करेंगे तो थ्री वाई, और फिर तीन का दो में करेंगे तो तीन दूना छः। यहाँ पे देखा जाए तो ये वाला से ये वाला पोर्शन कट जाएगा, छः प्लस का और इधर आएगा तो माइनस का, सड़सठ माइनस छः इज इक्वल टू ये हो जाएगा हमारा दो यक्स प्लस तीन वाई। अब देखा जाए तो ये फाइनली हमारा इकसठ बचेगा और इसको आगे लिख लेता हूँ मैं, तो two x plus three y is equal to कितना हो जाएगा इकसठ, ये इक्वेशन नंबर सेकेंड, राइट। अब यहाँ पे देखिए कि विलोपन विधि अगर हम लोग लगा दें तो ये हमारा समीकरण नंबर पहला है, ये अब आप देख सकते हैं, ठीक। तो समीकरण नंबर पहले में से देखा जाए यहाँ पर तो घटेगा तो नहीं दोनों में से, है ना। यहाँ पे two x plus three y बराबर इकसठ है और यहाँ पे क्या दिया हुआ है three x minus five y बराबर छः। तो इसमें का तीन जो है उठाकर अगर दो में गुणा कर दिया जाए और दो का उठाकर गुणा एक में कर दिया जाए तो हमारा हो जाएगा। तो हमने क्या बोला, समीकरण एक में तीन का गुणा करने पर, समीकरण एक में गुणा कर रहा हूँ मैं तीन का, फिर माइनस कर रहा हूँ समीकरण दो में क्या चीज़ का करूँ गुणा दोस्तों, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा समीकरण एक में हम लोग दो का गुणा करेंगे ना, इसका ये वाला उठाकर पार्ट इसमें करना है, तो यहाँ पे लिखूंगा मैं दो और समीकरण दो में हम लोग किसका गुणा कर देंगे, तीन का। तो आइए सबसे पहले तो समीकरण एक में हम लोग किसका गुणा कर लेते हैं, तीन का, सॉरी दो का करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, तीन दूना छः एक्स, और फिर दो का गुणा करेंगे तो पाँच दूना दस और बराबर क्या होगा, छः दूना बारह, माइनस का दस वाई बराबर छः दूना बारह। और दूसरा क्या दिया हुआ है हमारा समीकरण, two x plus three y बराबर इकसठ, इसमें तीन का गुणा कर लेते हैं तो ये हो जाएगा छः एक्स और तीन तिहाई नौ प्लस नौ वाई बराबर कितना हो जाएगा, तीन का अगर इसमें कर देते हैं तो तीन एकम तीन और छः तिया अठारह। ये अगर हम लोग घटाते हैं तो जब घटा रहे हैं तो माइनस तो होगा, है ना, सिंबल बदल जाता है। तो यहाँ पे देखिए ये वाला पोर्शन से ये वाला कट जाएगा। अब माइनस दस वाई और माइनस नौ वाई कितना हो जाएगा, माइनस का उन्नीस वाई, और बराबर ये कितना बचेगा दोस्तों, तो ये बचेगा माइनस का एक सौ इकहत्तर। यहाँ पे देखिए माइनस से माइनस कैंसिल आउट और उन्नीस नवा एक सौ उनहत्तर होता है, है ना। तो उन्नीस वाई का मान कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। अब इस वाई के मान को हम लोग किसमें रख दें, तो समीकरण एक में रख देते हैं या दो ही में रख दीजिए। यहाँ पे लिखेंगे समीकरण दो से। समीकरण दो क्या दिया हुआ है, टू एक्स प्लस थ्री, यहाँ पे देख सकते हैं आप समीकरण दो, थ्री वाई, वाई का मान कितना है नौ और बराबर कितना है हमारा इकसठ, नौ तिया सत्ताईस प्लस में उधर गया तो माइनस में टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, तो इकसठ माइनस सत्ताईस। और अब इससे घटा लेते हैं हम लोग, ग्यारह में से सात घटेगा तो चार और फिर पाँच में से दो घटेगा तो तीन, और इधर बच गया दो यक्स, दो से इसके कट करेंगे तो सत्रह बार में कटेगा, यानी यक्स बराबर सत्रह और वाई बराबर कितना आया है नौ। तो इसलिए विमाएँ क्या हो जाएंगी, विमाएँ तो हमने यही माना था ना, आयत की विमाएँ यानी कि लंबाई यक्स है और चौड़ाई वाई है, तो हमारा यही हो जाएगी, यानी कि सत्रह कौमा नौ होगी, राइट।